आज आपके साथ हम जो रेसिपी शेयर करने वाले हैं, उसे आप आराम से महीने भर स्टोर करके रख सकते हैं। बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी है। तो अगर रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक और शेयर, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर हमने शुगर पाउडर लिया है जो कि तीन से चार बड़े चम्मच हैं। चम्मच की साइज़ काफ़ी बड़ी है, नॉर्मल जो चम्मच होंगे उससे चार से पाँच चम्मच होगा। और अब इसमें हम डाल देते हैं आधा कप के जितना पानी। और ये चीनी का पाउडर है ना तो बहुत ही जल्दी से पानी में घुल जाएगा। बाकी आप चीनी के पाउडर की जगह चीनी भी ले सकते हैं, उसको थोड़ा सा मेल्ट होने में टाइम लगेगा ना तो जो पाउडर है वो बहुत ही जल्दी से डिज़ोल्व हो जाता है। तो इसको साइड में रख कर एक बोल में लेते हैं गेहूँ का आटा एक कप और आधा कप हम इसमें डालेंगे मैदा। आप चाहें तो पूरा इसको गेहूँ के आटे से बना सकते हैं या फिर पूरा इसमें जो है आप एक कप गेहूँ का आटा, एक कप मैदा ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमने एक कप गेहूँ का आटा, आधा कप मैदा और दो चम्मच हमने सूजी डाल दिया है। एक चम्मच सौंफ डालेंगे और एक चम्मच इसमें हमने छोटा चम्मच डाल दिया है इलायची का पाउडर। और यहाँ पर जो सूखा नारियल होता है ना, कद्दूकस किया हुआ, वो डाल देते हैं। आप इसमें डेसिकेटेड कोकोनट भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन ये कद्दूकस करके जब सूखा नारियल डालते हैं ना तो इसका जो फ्लेवर है वो बहुत ही बढ़िया आता है, बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में ये। मोयन के लिए यहाँ पर हमने तीन चम्मच जो है बड़े साइज़ का चम्मच है ना तो तीन चम्मच के जितना हमने इसमें देसी घी डाल दिया है। चम्मच से आपको दो चम्मच ही लगेगा, लेकिन नॉर्मल चम्मच से तीन चम्मच देसी घी पड़ा है इसमें। और इसे हम कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। और इसका तरीका कैसे है कि आप इसको चेक कैसे कीजिएगा कि परफेक्ट है या नहीं तो ये देखिए, जब आप इसकी मुट्ठी बांधिए और बाइंडिंग काफ़ी अच्छे से हो रही है ना तो it means हमारा ये जो डो है मतलब एकदम परफेक्ट है मिश्रण जो है। तो बस बहुत ज़्यादा इसमें देसी घी भी हमें नहीं डालना है। तो देखिए, काफ़ी अच्छे से मुट्ठी बन रही है ना तो बस ऐसा ही चाहिए था। और जो हमने ये पाउडर डाला है शुगर वाला पानी में, वो भी काफ़ी अच्छे से घुल चुका है। तो अब ये जो शुगर सिरप है वो हमारा तैयार है ना तो बस इसी को डालना है इस आटे में। लेकिन हाँ एक साथ बहुत सारा नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा और इसे अच्छे से मिक्स करते जाइएगा। तो देखिए, बहुत ज़्यादा इसे हमें पतला नहीं मतलब इसका जो आटा है ना, जो डो है, वो बहुत ज़्यादा हमें सॉफ्ट नहीं लगाना है, सेमी सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए, इस तरीके का जो डो है वो लग चुका है और इसे हम आधे घंटे के लिए ढककर रखेंगे, रेस्ट पर देंगे ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो कंसिस्टेंसी देखिए, इस तरीके की होनी चाहिए डो की। तो चलिए, अब इसे हम आधे घंटे के लिए रख देते हैं, जिससे ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। और आटे को गीला बिल्कुल भी नहीं लगाना है, वरना हमारे ये जो बन रहे हैं ना, वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। क्या बन रहे हैं वो आप वीडियो में देखते जाइए।
तो चलिए आधे घंटे के लिए हमने इसको ढककर रख दिया था। जो आटा है, जो डो है, वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है। तो इसको एक बार फिर से हम मसल लेते हैं वापस से। तो बहुत ज़्यादा इसे नहीं मसलना है क्योंकि आधे घंटे के लिए रखे थे ना तो ये सॉफ्ट हो चुका है। और फिर इसमें बड़ी सी लोई तोड़ लेनी है इसकी। और इस तरीके से ना हम इसको फ्लैट करेंगे और फिर इसको हम बेलेंगे। तो इसे बेलने के लिए आपको कोई शेप की ज़रूरत नहीं है कि आप इसको कैसा बेलना है, कैसा भी आप इसको बेलिए। इसमें हमें कोई सूखा आटा वगैरह लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। हाँ इसे ना बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, थोड़ा मोटा ही रखिएगा। तो देखिए इस तरीके की इसकी थिकनेस होनी चाहिए, देखिए। बहुत पतला इसे नहीं रखना होता है। अगर आप बहुत पतला रखेंगे ना तो वो खाने में भी टेस्टी नहीं लगते हैं और फ्राई करते समय भी एकदम टूट से जाएँगे। तो चलिए अब इसको साइड से हम कट कर लेते हैं क्योंकि इसको हम थोड़ा सा अलग से डिज़ाइन देने वाले हैं। बाकी आप इसकी कटिंग कैसे भी कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। इस रेसिपी को बनाकर आप आराम से 10 से 15 दिन या एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आएगी ना तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए, इस तरीके से कट करने के बाद और नाइफ़ की हेल्प से ना इसमें इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर देनी है। बाकी आप इसका कोई सांचा ले सकते हैं या फिर इसमें टूथपिक होती है ना, उससे भी डिज़ाइन बना सकते हैं या फिर जो चाउमीन खाने वाला चम्मच होता है उससे भी इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं। तो बहुत सारे आइडियाज़ इसमें लगाकर आप डिज़ाइन का जो है बना सकते हैं। तो देखिए, बहुत ही सिंपल सी हमने डिज़ाइन बनाई है, आप हमसे भी बेहतर बना सकते हैं। तो सारे को हम इसी तरीके से बना लेंगे और फिर चलते हैं इसको फ्राई करने की तरफ़। उसके पहले आप इसकी डिज़ाइन तो देख लीजिए अच्छे से। देखिए, बहुत ही सुंदर लग रहा है ना। तो चलिए अब फ्राई करते हैं। तो इसको फ्राई करने के लिए तेल को पहले अच्छा आप गरम कर लीजिए और फिर गैस की फ्लेम को एकदम लो पे कर दीजिए। इसको एकदम धीमी आंच पर ही फ्राई करना है। बबल्स देखिए बहुत ही छोटे छोटे से है ना तेल में। तो बस इसी तरीके की हमें आँच को रखना है गैस की। बहुत ही धीमा करके इसको फ्राई करना है, हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं कीजिएगा। और एक एक करके इसमें डालते जाएँगे, एक बारी में पाँच से छः या फिर जितनी बड़ी आपकी कढ़ाई या पैन हो। लेकिन हाँ, एक साथ ना बहुत सारा नहीं डालिएगा क्योंकि जब ये फ्राई होते हैं ना तो बहुत ही सॉफ्ट हो जाते हैं, फिर आपको लगेगा कि ये टूट भी सकते हैं। तो इसीलिए एक साथ बहुत सारा नहीं डालिएगा। और इसे देखिए, जब एक तरफ ये थोड़े से फ्राई हो जाएँगे फिर आप इसे टर्न कर दीजिएगा और दो से तीन बार पलट पलट कर इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई कर लेना है। और इसकी डिज़ाइन ना बहुत ही प्यारी लगती है। आप बच्चों को भी देंगे या किसी को भी देंगे ना तो सच में बहुत ही आपकी तारीफ़ करने वाले हैं लोग। तो चलिए अब ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं तो इसे हम निकाल लेते हैं जाली पर। इससे क्या होता है, ये काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है, जो ठंडे होने के बाद इसका जो कलर है ना वो थोड़े से और ज़्यादा डार्क हो जाते हैं। और जाली पर निकाल कर इसको हमने एक घंटे के लिए ठंडा कर लिया है, फिर इसको हमने प्लेट में रखा है। इससे क्या होते हैं ना, ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्प भी हो जाते हैं, हवा लगती है ना थोड़े से सूखे सूखे से हो जाते हैं।
फिर ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्प भी हो जाएँगे। और ये देखिए, लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा सुंदर। तो thekua तो आपने बहुत तरीके से बनाया होगा, एक बार आप इस तरीके से बनाकर देखिएगा, ये आपको, आपकी फैमिली को, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। और इसे बनाकर आराम से आप स्टोर करके रखिए, सफ़र पे जा रहे हैं तो भी ले जा सकते हैं, कोई गेस्ट आने वाले हैं तो नाश्ते में उन्हें दे सकते हैं। इसका जो टेस्ट है बहुत ही अमेजिंग होता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। और हाँ, अगर आप सांचे वाला देखना चाहते हैं thekua कैसे बनता है, वैसे सांचे का क्या है, वो तो हर कोई बना लेता है ना। तो इस तरीके के बिना सांचे की डिज़ाइन के इस तरीके का जो thekua है ईज़िली आप अपने घरों में बना सकते हैं। और कितना ज़्यादा ये टेस्टी है ये देखिए, बहुत ही गजब लगता है। तो उम्मीद करते हैं कि आज की रेसिपी आई होगी पसंद। तो वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हाँ, thekua की या chhath पूजा की बहुत सारी रेसिपीज़ आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी। हम मिलते हैं नए वीडियो।